नमस्ते दोस्तों, मैं ankur arya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल सत्य सनातन में। और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया हुआ है और बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारे सनातनी भाई, हमारे आर्यजन, हमारे हिंदू भाई सब एक हो रहे हैं। उसकी ताकत जो है वो सभी राजनीतिक दलों को दिख रही है। मैं कल एक news चैनल देख रहा था तो पहली बार ऐसा मुझे लगा है कि मतलब मुस्लिम लोग ये कहने लगे हैं कि हमको भी मंदिर ले चलो और हम भी वहाँ जाना चाहते हैं। वो भले ही बौखलाए हुए हों, चाहे कुछ भी हो, लेकिन बहुत ज़बरदस्त है क्योंकि एक टाइम था, भारत एक सेक्युलर कंट्री है संविधान के अनुसार, और इसका पूरी जिम्मेदारी जो थी, इसका जो पूरा ठेका था वो पूरी तरीके से सिर्फ एक जो है हमारी बहुसंख्यक समाज, जो हमारा हिंदू भाई है, सिर्फ हिंदू समाज ने ही उसका ठेका उठाया हुआ था। लेकिन अब ज़बरदस्त तरीके से, जिस तरीके से अभी गुजरात के चुनाव हुए हैं और राहुल गांधी ने भी एक जनेऊ पहन के दिखाया, तो एक्सपोज हो रहा है सारा कुछ, मतलब राजनीतिक दल एक्सपोज हो रहे हैं। और अब मुसलमानों ने भी कहना शुरू कर दिया है कि हिंदू सब एक हैं और ये सब जनेऊ के पीछे दौड़ रहे हैं। तो ये ये जो दौड़ना है, जो टोपी उतार कर जनेऊ पहनने लगे हैं, और जिस तरीके से सावरकर जी ने कहा था ना कि तुम अपनी अगर ताकत दिखाओ तो ये लोग अपने कोट के ऊपर भी जनेऊ पहनने लग जाएंगे, तो वो बात सच्ची होती नज़र आ रही है। और बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब तुम लोगों की एकता, जिस तरीके से रैगर जो अभी तक कहते थे ना कि मनुस्मृति में हरिजनों को बहुत बुरा बताया गया है, गलत बताया गया, उनकी अवहेलना करना और उनको मारना पीटना, ये सब बताया गया है, तो उन सबको धता बता करके और रैगर को जिस तरीके से उन्होंने पहले दलित बोल के प्रचारित किया और सब हिंदुओं भाई ने उसका अपना हीरो माना है, तो ये एक नए समाज की तरफ बढ़ रहे हैं हम। लेकिन कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा सा मुझे संदेह ये पैदा होता है कि ऐसे टाइम ही अधिकतर क्या होता है ना कि ऐसे टाइम ही हमारे ऊपर नए नए नेता उभर कर आने लग जाते हैं, हाँ, तो वो हमको दबाना शुरू कर देंगे। मतलब इसका कहीं ना कहीं दुरुपयोग होता है हमेशा ही। जब जब हिंदू एक हुआ है, जैसे कि गुजरात में हुआ था और भारत में भी अन्य जगह पर भी एक हुआ है, तो उसका ना राजनीतिकरण होना शुरू हो जाता है। घरेलू नए नए छुट भैया जो होते हैं ना पैदा होना शुरू हो जाते हैं, या ऐसे टाइम कुछ धर्मगुरु पैदा होने शुरू हो जाते हैं, तो वो चीज़ बहुत गलत होती है। तो हम चाहते हैं कि आप लोग जो है ना किसी भी चीज़ को हमेशा धार्मिक परिप्रेक्ष्य में ना देख करके उसको समाज में समाज में क्या बदलाव आएगा उस तरफ से देखें, अपना लॉजिक हमेशा लड़ाएं। क्योंकि जब हम एक तरीके से आ, किसी के आदी हो जाते हैं ना कि वही हमको सारे लॉजिक्स देगा, वही हमको सारे एग्जाम्पल देगा, सिर्फ वही हमारा नेतृत्व करेगा, तो वहाँ आकर फिर प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। नेतृत्व खुद में पैदा करो और खुद सूझबूझ से चलो, और ये कभी भी मत सोचो कि मुझे बैसाखियों की आवश्यकता है, मुझे किसी नेता की आवश्यकता है, मुझे किसी धर्मगुरु की आवश्यकता है। तो इस दिशा में सत्य सनातन भी आपके साथ है और हम इसी के ऊपर काम कर रहे हैं। और कि हम सभी लोग जितने भी हैं वो अपने खुद के जो तर्क शक्ति है उसको इतना ज़्यादा बढ़ा लें हम कि हम किसी का भी सामना कर सकें। तो आप लोगों का प्यार ऐसे ही मिलता रहे और हम ऐसे ही आपके साथ ये जो पूरा एक हम जो ऑनलाइन गुरुकुल चलाने की सोच रहे हैं, ये पूरी प्रक्रिया एक दिन बहुत बड़ी बड़ा रंग लेगी। अभी आप वीडियोस देखिए कि किस प्रकार से आ, समाचार जो मैंने देखा था उसको मैंने पूरा रिकॉर्ड किया, उसको देखिए एक बार, तो देखकर आपको भी अच्छा लगेगा कि ये बदलाव हो रहा है और ये बदलाव बहुत ज़रूरी है और ये बदलाव बहुत समय के बाद आया है, लेकिन इस बदलाव को सहेज कर रखना हमारी आपकी सबकी जिम्मेदारी है। तो सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। ओम वंदे मातरम, जय हिंद।
सत्तर साल में दो काम किए हैं। एक तो सन 50 के आसपास जो जनसंघ 2.5 परसेंट वोट पर रह गई थी 1951 के चुनाव में, गांधी जी की हत्या के बाद, वो जनसंघ अब बढ़ते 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 50-55 परसेंट की के परसेंटेज वोटिंग पर पहुंच गई है। पहला काम इन लोगों ने यह किया है। दूसरा काम इन लोगों ने यह किया है कि इस विचारधारा के चलते हमारे देश में आज की तारीख में आगे क्या होगा मुझे नहीं मालूम, मुसलमान पॉलिटिकली बेकार हो गया है, इकोनॉमिकली बेकार हो गया है, एकेडमिकली बेकार हो गया है और सामाजिक सोशली बेकार हो गया है। अब मुसलमान सिर्फ एक गिनती बन के रह गया है। 17 परसेंट है, 18 परसेंट है, 19 परसेंट है। जहां तक मेरा मानना है, अगर यही रिवाज चलता रहा और अगर इसी तरह हिंदू एकजुट होता रहा तो आने वाले वक्त में हिंदुस्तान में जो हमारी अगली नस्ल है, जो वकार साहब के और मेरे बाद जो नस्ल आने वाली है, उसे हिंदुस्तान में और बुरे दिन देखने पड़ेंगे, वो और मुख्यधारा से दूर हो जाएगा और हमारे नेता ऐसी ही बातें करते रहेंगे, मार देंगे, लाड़ देंगे, हरा कर देंगे, गुलाबी कर देंगे।
डॉक्टर रिजवान, ये हिंदू एकजुट हो गया, आप भी तो हिंदुस्तानी है ना? डॉक्टर रिजवान, आप हिंदुस्तानी नहीं है क्या? अगर।